Hello everyone and once again welcome to digital marketing course by WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys last के वीडियो में हम लोगों ने समझा था कि SEO क्या होता है और ऑन पेज SEO क्या होता है और ऑन पेज SEO में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कंटेंट, ठीक है। सबसे पहले हमें अपना कंटेंट बनाना पड़ेगा या हम कहें कि सबसे पहले हमें अपनी पोस्ट बनानी पड़ेगी। जब तक हम अपनी पोस्ट नहीं बनाएंगे हम उसका SEO करेंगे तो कैसे करेंगे? यानी कि अगर मैं स्टेप्स लिखूं तो सबसे पहला काम क्या है गाइज हम लोगों का, हमें पोस्ट बनानी है। यानी पोस्ट का मतलब यहाँ पर क्या है, कंटेंट कह लो आप या इसको आप आर्टिकल कह लो, कुछ भी आप बोल सकते हो, ठीक है। इवन आप ब्लॉग पोस्ट भी इसको बोल सकते हो। तो सबसे पहला जो काम है हमें वो करना है ये, राइट। इसके लिए हमारे पास कुछ टॉपिक होना चाहिए जिसके ऊपर हम ब्लॉग पोस्ट करेंगे, राइट। तो सबसे पहला एक्टिविटी हमारी ये होगी। उसके बाद जो दूसरी एक्टिविटी हमारी वो ये होगी कि हमें योस्ट प्लगइन को, योस्ट प्लगइन को यूज करके, ठीक है, हमें क्या करना है, टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन इसके सेट करने हैं, टाइटल सेट करने हैं और डिस्क्रिप्शन सेट करने हैं। बट उससे पहले हमें पोस्ट क्रिएट करनी होगी। तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है, और आपको थोड़ा इजी रहे और टाइम भी बचे, इसके लिए मैंने यहाँ पर ऑलरेडी एक पोस्ट ले रखी है और बड़ी सारी चीज़ें जो है इसमें हाईलाइट कर रखी मैंने, ठीक है, कि आपको किस तरीके से लिखना है। फॉर एग्जाम्पल मेरा जो कीवर्ड है, मैं मान के चलता हूँ मेरा जो कीवर्ड है जिसके ऊपर मैं अपनी वेबसाइट को रैंक करना चाह रहा हूँ, वो कीवर्ड है हमारा scope of digital marketing in India. तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, जो मेरा कीवर्ड है वो है scope of digital marketing in India. मैंने ये सेलेक्ट किया कि इस कीवर्ड के ऊपर मुझे अपने कंटेंट को रैंक करना है। कौन से कंटेंट को, तो ये वो कंटेंट है, ठीक है। इसका देखो यहाँ पर टाइटल भी लिखा हुआ है, ठीक है। इसका आप देखो यहाँ पर जो है यूनिक फीचर्ड इमेज भी है, ये जो हमारी यूनिक फीचर्ड इमेज है ये आपको यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। और टेबल ऑफ कंटेंट मैं लगाना दिखाऊंगा आपको कि किस तरीके से टेबल ऑफ कंटेंट ये आप लगाते हैं। और उसके बाद आप देखो तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये सारा जो है हमारा कंटेंट है, ठीक है, ये सारा हमारा कंटेंट है, ठीक है। उसके बाद ये फर्स्ट पैराग्राफ है और देखो फर्स्ट पैराग्राफ में ही हम अपने कीवर्ड को यहाँ मेंशन कर रहे हैं। उसके बाद सेकंड पैराग्राफ है हमारा और यहाँ पर भी हमारा कीवर्ड जो है वो मेंशन है। उसके बाद हम लोग नीचे आते हैं, एक फिर वापस अगर आप देखो तो फिर से एक इमेज है और उसके बाद आप देखो तो यहाँ पर एच टू है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो मैं क्या करता हूँ गाइस, एक बार के लिए मतलब एच टू भी जो हमारा हेडिंग है ना वो छोटी हेडिंग होती है। जैसे मैं अगर आपको दिखाऊँ यहाँ पर एच वन टू मैं लिखता हूँ यहाँ पर एच सिक्स हेडिंग्स, ठीक है। तो आपको समझ में आएगा कि हेडिंग्स का मतलब यहाँ पर क्या है। आप एच वन हेडिंग यूज़ करते हैं, आप एच टू यूज़ करते हैं, आप एच थ्री यूज़ करते हैं। तो अगर आप एच वन हेडिंग यूज़ करें तो वो सबसे, उसका जो फॉन्ट साइज है सबसे बड़ा होता है, यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट जो एलिमेंट होता है आपके वेब पेज के ऊपर फॉर्मेटिंग वाइज वो एच वन टैग होता है, ठीक है। एच वन टैग के अंदर जो कंटेंट होगा वो मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसिडर किया जाएगा और उसका साइज भी सबसे बड़ा होगा। तो जनरली एच वन टैग के अंदर आपका टाइटल होता है, राइट गाइस। एच वन टैग के अंदर क्या होता है, टाइटल होता है हमारा, जो हमारे पोस्ट का टाइटल है। यहाँ पर अगर आप देखो तो एच वन के अंदर आपको पोस्ट का टाइटल दिखाई देगा। देखो यहाँ पर दिख रहा है ना पोस्ट का टाइटल, ठीक है। तो एच वन के अंदर मैं भी आपको बताऊंगा जब ब्लॉग हम लोग क्रिएट करेंगे तब आपको समझ में आएगा। उसके बाद जैसे एच टू है, एच थ्री है, एच फोर है, एच फाइव है, एच सिक्स है, तो ये सारी हमारी हेडिंग्स है, ठीक है। मैं आपको और बता देता हूँ यहाँ पर H T M L tag.
checker H one to H six, ठीक है। हम लोग इसको टेस्ट करके भी देख सकते हैं यहाँ पर, फाइन। लेट्स सी यहाँ पर हमें कुछ दिख रहा हो तो हम लोग जो है टेस्ट भी कर सकते हैं। H T M L tags creator, ठीक है, यहाँ पर हम लोग टाइप करते हैं एंड लेट्स सी यहाँ पर हमें अगर कोई डब्ल्यू थ्री स्कूल्स का दिख जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर हम लोग इस चीज़ को करके भी देख सकते हैं, ठीक है। ट्राई इट योर सेल्फ में हम लोग जाएंगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से ये चीज़ें होती हैं। तो फॉर एग्जाम्पल ये देख रहे हो आप एच वन, इसके अंदर मैं लिख देता हूँ this is our main heading, right. And second में मैं लिख देता हूँ we are learning blogging, we are learning blogging, okay, this is our third heading, ये मैं लिख देता हूँ this is our third heading, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ this is our fourth heading, this is our fourth heading, और उसके बाद यहाँ पर फिफ्थ पॉइंट में मैं लिखूंगा this is our fifth heading and last में this is the last heading, ये मैं लिख देता हूँ, ठीक है, this is a last heading. तो ये मैंने लिखा, अब मैं इसको रन करता हूँ, देखोगे आप ये देखो चीज़ें चेंज हो गई, ठीक है। तो हमारे कंटेंट में जो एच वन हो गए वो इंपॉर्टेंट है और उसके बाद एच टू होगा, ठीक है। तो ऐसा भी आप लिख सकते हो, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो किस तरीके से हम लोग लिखते हैं। जैसे एच वन हो गया आपका मेन टाइटल Digital Marketing या scope of digital marketing in India, okay, in India, ये हमारा एच वन हो गया। उसके बाद नीचे बहुत सारी चीज़ आएंगी, जैसे स्कोप किसके लिए, फॉर प्रोफेशनल्स, ठीक है, फॉर प्रोफेशनल्स, तो ये गाइस हमारे काउंट होगा एच टू में, ठीक है, सब हेडिंग समझ सकते हैं इसको, ठीक है। फिर फॉर प्रोफेशनल्स हो गया और उसके बाद फॉर हाउस वाइफ्स हो गया, तो ये भी एच टू में आएगा, ठीक है, फॉर हाउस वाइफ हो गया तो ये भी एच टू में आएगा, ठीक है। फॉर स्टूडेंट्स हो गया तो ये भी एच टू में आएगा, ठीक है, क्योंकि ये सारी सेम चीज़ें हैं, तो ये हो जाएगा फॉर स्टूडेंट्स, मैं यहाँ पर लिखता हूँ इसको फॉर स्टूडेंट्स, तो ये भी गाइज एच टू में आएगा। अब फॉर प्रोफेशनल जो अंदर पॉइंट्स होंगे, अगर कुछ हेडिंग्स आ रही हैं उसमें इंपॉर्टेंट हेडिंग्स आ रही हैं, तो हम उसको एच थ्री में कंसीडर कर देंगे। तो इस तरीके से हम फॉर्मेटिंग सेट करते हैं। बहुत ध्यान से आपको इसको वापस देखना है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग वापस आते हैं। अब देखो सबसे पहले ये जो है टेबल ऑफ कंटेंट को यूज़ किया गया, तो मैं आपको बता दूंगा टेबल ऑफ कंटेंट को किस तरीके से क्रिएट करते हैं और किस तरीके को यहाँ से शो कराते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हो ये एक जो है हमारा पैराग्राफ है, उसके बाद ये सेकंड पैराग्राफ है और उसके बाद ये इमेज है और उसके बाद देखो एच टू है, ठीक है। What is the scope of digital marketing in India for professional, तो ये एक हेडिंग है, ठीक है, उसके बाद कंटेंट है। इसके बाद जो सब हेडिंग है, ठीक है, वो एच थ्री में आ गई, मतलब इसके अंदर की भी जो हेडिंग्स है वो एच थ्री में आ गई, वापस एच टू में, फिर वापस अंदर अगर आप देखो तो एच थ्री में कुछ कंटेंट है, वापस एच टू में है। तो हम कहेंगे कि ये एच टी एम एल की फॉर्मेटिंग में लिखा गया कंटेंट है। अगर हम H one, H two, H three इन सारी चीज़ों को यूज़ करें तो इसका मतलब क्या कर रहे हैं हम लोग, एच टी एम एल की फॉर्मेटिंग में ही तो कंटेंट लिख रहे हैं एच वन एच टू। तो चलिए एक बार के लिए आप देख लें एक बार इस पूरे कंटेंट को, फिर से यहाँ पर एच टू है, फिर से यहाँ पर एच थ्री है।
और एच थ्री में आप देखो तो पॉइंटर्स को यूज़ किया गया है, ठीक है। और उसके बाद हम लोग नीचे आते हैं तो ये सारी चीज़ें आप देख रहे हो, फिर से वापस में एच टू है, ठीक है, और अबाउट द ऑथर भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार इसी कंटेंट को मैं वहाँ पर पेस्ट करता हूँ, ठीक है। अगर मैं इसी कंटेंट को पेस्ट करूँगा तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी और टाइम भी हम लोगों का बचेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और हम लोग को क्या करना है, एडिट करना है, ठीक है। तो मैं वापस चला जाऊँगा और न्यू पोस्ट हम लोग बनाते हैं, बिल्कुल सेम हम लोग सोचते हैं कि scope of digital marketing in India के ऊपर ही हमें कंटेंट लिखना है तो हम किस तरीके से लिखेंगे। तो गाइस हम लोग आ जाते हैं पोस्ट के ऊपर और यहाँ से हमें सीधे पहुँचना है ऐड न्यू के ऊपर। अब हम नई पोस्ट जो है उसको क्रिएट कर रहे हैं, राइट गाइस। तो हम ऐड न्यू के ऊपर आ जाएंगे और यहाँ पर हम लोग सारी उन चीज़ों को करेंगे, फीचर्ड इमेज भी लगाएंगे, सारी चीज़ें हम लोग करने वाले हैं, राइट गाइस। सो यहाँ पर हम लोग को सबसे पहले क्या करना है, टाइटल लिखना है। तो हमारा टाइटल हो जाएगा यहाँ पर, लेट्स से जो हम लोगों ने यहाँ पर टाइटल सेलेक्ट किया उसी को हम लोग ले लेते हैं यहाँ से। टाइटल विल बी दिस, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा टाइटल, ओके। तो अब टाइटल के बाद क्या करना है, यहाँ पर बाकी चीज़ें जो है हम लोगों को लिखनी है, बट बाकी जो चीज़ें हैं गाइस वो हैं हमारी दूसरे फॉर्मेटिंग में, मतलब एच टी एम एल की फॉर्मेटिंग में है। तो ये क्या है, ये नॉर्मल फॉर्मेटिंग है, आप इसको क्या कर सकते हो, एच टी एम एल फॉर्मेटिंग में कन्वर्ट कर सकते हो। तो मैं कर देता हूँ इसको एडिट एज एच टी एम एल, ठीक है। तो आप यहाँ चाहो तो पैराग्राफ जो है बाकी सारी चीज़ें आप लिख सकते हो। ये अभी जो है हमारा बेसिकली ये आ, हम लोग इसको एडिट विद एच टी एम एल कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, ये जो पूरी चीज़ें मैंने यहाँ पर लिखी हुई हैं उनको मैं एज इट इज़ कॉपी कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग कॉपी करते हैं इसको, ठीक है। यहाँ से हम लोगों ने लिखा हुआ है बिफोर से, तो यहाँ से हम लोग इसको कॉपी करेंगे, ओके परफेक्ट। और इमेजेस भी हम लोग कॉपी कर लेते हैं एक बार के लिए, लेट्स से मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। तो जितना भी हो सकता है मैं इसको एक बार के लिए कॉपी कर लेता हूँ। अगर कुछ सेट करना होगा तो वहाँ पर जाके सेट कर लेंगे, ठीक है। एच टी एम एल को मैं एडिट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि एडिट एज एच टी एम एल इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये जो एच वन एच टू और ये सारी चीज़ें हैं ना, ये सारी चीज़ें प्रॉपरली वहाँ पर शो हो जाएँ। तो मैं इसको करता हूँ कॉपी और मैं वापस यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर मैं इस सारी चीज़ों को पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। इनको पेस्ट करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, एक बार प्रीव्यू मैं करके देख लेता हूँ, ठीक है। एक बार प्रीव्यू करते हैं, ठीक है। प्रीव्यू इन न्यू टैब हम लोग करते हैं, तो देखेंगे कि प्रीव्यू किस तरीके से प्रॉपरली हमें दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। अगर हमें कुछ चेंजेस करने होते हैं तो बड़ी आसानी से हम लोग चेंजेस कर सकते हैं, राइट। तो अभी आप देखो तो ये प्रीव्यू प्रॉपरली हमें दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो दिस ब्लॉग कंटेन्स अनएक्सपेक्टेड और इनवैलिड कंटेंट, तो हम लोग कर देंगे इसको कन्वर्ट टू एच टी एम एल में, ओके। कन्वर्ट टू हम लोगों ने एच टी एम एल कर दिया है। नाउ वी विल सी कि ये किस तरीके से हमें दिख रहा है। तो एक बार फिर से हम लोग इसको प्रीव्यू करेंगे, प्रीव्यू इन न्यू टैब करेंगे। ऐसी बेसिक सी कुछ प्रॉब्लम्स जो है वो आती रहती। हमें इसको बेसिकली एडिट इन एच टी एम एल करना था, ठीक है। एच टी एम एल फॉर्मेट में जाके नाउ यू कैन सी ये सारी चीज़ें हमें दिख रही हैं। और अगर आप देखो तो ये एच टू है, ये देखो बड़ी हेडिंग है, उससे ये थोड़ी सी छोटी है और बहुत ज़्यादा फर्क तो नहीं दिख रहा है, बट थोड़ी सी छोटी है। उसके बाद आप देखो ये बड़ी हेडिंग है, ठीक है। तो आप इसको राइट क्लिक करके भी इंस्पेक्ट कर सकते हो।
अगर हम लोग राइट क्लिक करते हैं और इसको इंस्पेक्ट करते हैं, ठीक है, जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पर हम लोग जाएंगे थ्री वाले पॉइंट पे राइट क्लिक करेंगे और इंस्पेक्ट करते हैं हम लोग इसको, लेट्स सी। और यहाँ पर आप देखो ये एस थ्री है, ठीक है। बेसिकली हम लोग पीछे बैकएंड में अगर इसको समझना चाहें तो पीछे बैकएंड में जाके हम लोगों ने इस चीज़ को देखा है, ठीक है। ये एस थ्री हो गया हमारा, ओके फाइन परफेक्ट। तो ये चीज़ आप देख रहे हो, ये हम लोगों ने एच टी एम एल में कन्वर्ट करके इसको कर दिया है। अब हम लोग क्या करते हैं गाइस, इसको हम लोग कर देते हैं पब्लिश, ठीक है, क्योंकि हमें थोड़ा सा ठीक दिख रहा है ये, तो हम लोग इसको पब्लिश कर देते हैं। अब ये देखो पूरा कंटेंट आपको यहाँ पर दिख रहा है। अब यूज़ पॉइंटर शेयर वगैरह हम लोगों ने लिख दिया था, इसलिए ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। और बहुत सारा कंटेंट जो है हम लोगों ने बीच में लिखा नहीं है प्रॉपरली, इसलिए वो एच टी एम एल में नहीं दिखा रहा है, ठीक है। तो क्योंकि ये एक स्ट्रक्चर टाइप का ही है, अगर आप देखो तो ये सारे पॉइंट्स ही हैं। देखो नॉर्मल अगर आप देखो तो ये केवल पॉइंट्स ही हैं, तो इसलिए केवल पॉइंट्स ही दिख रहा है, बहुत ज़्यादा कंटेंट बीच में है नहीं। तो यहाँ पर भी हमें बहुत ज़्यादा कंटेंट जो है बीच में नहीं दिख रहा है। जैसे ये है, देख रहे हो आप, तो ये आपको कंटेंट दिख रहा है, ये है तो ये आपको कंटेंट दिख रहा है, ठीक है। हम इसकी फॉर्मेटिंग और भी ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आप चाहो तो इसकी फॉर्मेटिंग आप और अच्छी तरीके से आप इसकी फॉर्मेटिंग आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग का कंटेंट जो है वो बन चुका है, ठीक है। और हम लोग क्या करते हैं अब इसको, जैसे ये कंटेंट हम लोगों ने बना दिया, ठीक है। अब व्यू पोस्ट हम लोग करेंगे, बट उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी, जैसे कि अगर आप देखो तो लेट्स से मैं एक बार क्या करता हूँ, इसको हम लोग एडिट विद एलिमेंटर भी कर सकते हैं, ठीक है। आप लोगों को पता है एलिमेंटर होता है, तो आप इसको एडिट विद एलिमेंटर भी कर सकते हैं, तो ये एलिमेंटर में कन्वर्ट हो जाएगा। देखो ये कन्वर्ट करने का या जो अलग-अलग हम इसकी बात करें कि जो हमें एडिटर्स मिलते हैं अलग-अलग, इनको आप कन्वर्ट करके या जो भी आप जिसमें भी फ्रेंडली है थोड़ा सा, जिसमें आप यूज टू है, उसमें आप जाके अपनी पोस्ट को क्रिएट कर सकते हैं। इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं कि अगर आपको लग रहा है कि मेरे को जो ये वर्डप्रेस का बाय डिफ़ॉल्ट एडिटर आता है उसी को मुझे यूज़ करना है, ऐसा नहीं है, ठीक है। आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि ये मुझे ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल अगर मुझे कहीं पर भी, अभी देख रहे हो आप ये एच टी एम एल वाला है, ठीक है, तो अगर आपको लग रहा है कि कहीं पर तुम्हें चेंजेस करने की ज़रूरत है तो वो आप कर सकते हो, ठीक है। तो मुझे अगर कहीं पर इमेज वगैरह भी ऐड करनी है तो वो भी किया जा सकता है। एक्चुअली ये पूरा सिंगल ब्लॉक में बना हुआ है, ठीक है। आप देखो तो पूरा ये सिंगल ब्लॉक में बना हुआ है। अगर आपको कुछ चेंजेस करने हैं, ठीक है, एडिट टेक्स्ट एडिटर में अगर हम लोग जाएँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो बड़े सारे जो चेंजेस करने के आपको ऑप्शन मिल रहे हैं, उनके बेसिस पे आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग आते हैं, जैसे अब देखो ये सारे पॉइंट्स जो हम लोगों ने लिखे थे वो सारे पॉइंट्स यहाँ पर हमें दिख रहे हैं। फॉर एग्जांपल अगर हमें कहीं पर कोई लिंक ऐड करना है या कहीं पर कोई इमेज ऐड करनी है तो वो भी हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये टेक्स्ट एडिटर हमें यहाँ पर दिख रहा है, बट एनीवेज मेरा बताने का मतलब ये था कि कोई भी एडिटर जो है वो आप फॉलो कर सकते हो। अब हम लोगों को देखना है कि किस तरीके से हम लोग यहाँ पर जो ये टेबल ऑफ कंटेंट्स है इसको हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं या इसको यहाँ पर हम लोग एक्टिवेट कर सकते हैं। तो टेबल ऑफ कंटेंट के लिए गाइस हमें क्या करना है, हमें एक प्लगइन को यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। अगर हमें टेबल ऑफ कंटेंट जो इस तरीके से आपको दिख रही है, ये टेबल ऑफ कंटेंट, अगर इसे आपको यूज़ करना है, इसे आपको शो कराना है, तो बेसिकली आपको एक प्लगइन का यूज़ करना पड़ेगा। मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आप उस प्लगइन को इंस्टॉल करके उसको यूज़ करेंगे।
तो एक बार फिर से हम लोग वापस एडमिन वाले सेक्शन में आ जाते हैं अपने डब्ल्यू पी एडमिन वाले सेक्शन में। और प्लगइन्स के लिए आपको पता है कि आपको क्या करना होता है, आपको यहाँ प्लगइन्स में जाना है, ठीक है, और ऐड न्यू में जाना है आपको, और इस प्लगइन का नाम है टेबल ऑफ कंटेंट्स, ठीक है। तो हम लोग जाएंगे सीधे यहाँ सर्च प्लगइन के ऊपर, टेबल ऑफ कंटेंट के ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो इजी टेबल ऑफ कंटेंट करके ये प्लगइन आपको दिख जाएगी, ये देखो, और इसको हम लोग कर लेंगे इंस्टॉल। तो ये ऑटोमेटिकली बड़ी सारी चीज़ें कर देती है हमारे लिए, हमें कुछ ही जो सेटिंग्स हैं उनको करना पड़ता है। तो पहले आप करेंगे इसको इंस्टॉल और उसके बाद करेंगे आप इसको एक्टिवेट। तो अब ये प्लगइन आपकी एक्टिवेट हो गई है, ठीक है। तो आपको यहाँ से पहुँचना है सीधे ईजी टेबल ऑफ कंटेंट की सेटिंग्स में, प्लगइन्स में ईजी टेबल ऑफ कंटेंट की आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आपको देखना है इनेबल सपोर्ट पोस्ट के लिए है, हाँ ठीक है। ऑटो इंसर्ट करना है हमें पोस्ट में, ठीक है। और कितनी हेडिंग्स प्रेजेंट हो तो होना चाहिए, फॉर एग्जांपल एक या एक से ज़्यादा अगर हेडिंग्स प्रेजेंट है तो ये ऑटोमेटिकली बना दे। तो ये सारी चीज़ें हैं, बाकी इनको ऐसे ही रखते हैं। अगर आप कुछ चाहो यहाँ पर कलर या थीम वगैरह देना तो आप दे सकते हो। मैं बाय डिफ़ॉल्ट जो ग्रे थीम है उसको ही रखता हूँ, आप कस्टम भी कर सकते हो, जो भी आप चाहो, ट्रांसपेरेंट, ब्लैक, वाइट, ठीक है। तो मैं ग्रे थीम जो बाय डिफ़ॉल्ट है इसको बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और कितनी हेडिंग्स हमें शो करानी ये भी आप देख लो, ठीक है, कितनी हेडिंग्स। अभी देखना वहाँ पर बहुत ही अट्रैक्टिव ये हमें टेबल ऑफ कंटेंट जो है वो बना के दे देगा। तो हम लोग कर देते हैं इसको save images, sorry save changes, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप देखोगे ये चेंजेस तो हमारे सेव हो गए, ठीक है। अब हमें सीधे वापस आना है अपनी पोस्ट के ऊपर और हमें क्या करना है गाइज, इसको हमें रिफ्रेश करना है एक बार के लिए। आप यहाँ से कर सकते हो या हार्ड रिफ्रेश के लिए आप कंट्रोल शिफ्ट आर भी दबाते हो, ठीक है, हार्ड रिफ्रेश के लिए। तो आप चाहो तो उस चीज़ को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख रहे हो, ये देखो पैराग्राफ के बाद आपको यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट्स दिख रहे हैं, ठीक है। तो टेबल ऑफ कंटेंट क्या है, बेसिकली एक इंडेक्स की तरह होता है और ये थोड़ा सा अच्छा भी लगता है और ये SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अच्छा है। मतलब यहाँ पर आप प्रॉपर स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है। तो ये SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अच्छा है। तो आप यहाँ पर देखो तो आप बड़ी आसानी से देख सकते हो कि अगर आप किसी भी एक चीज़ के ऊपर क्लिक करोगे, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर रहे हो तो आप यहाँ पर पहुँच जाओगे, ठीक है। तो ये जो यूज़ पॉइंटर्स वगैरह यहाँ पर लिखा है, इनको बेसिकली हमें रिमूव करना है क्योंकि ये जो है रिक्वायर्ड नहीं है। तो ये यहाँ पर चीज़ें दिख रही हैं यूज़ पॉइंटर्स वगैरह, इनको तो हम लोगों ने यहाँ पर समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से लिख रखा है आपको कि हम पॉइंटर्स वगैरह को यूज़ करेंगे, बट ये एक्चुअल जो है कंटेंट नहीं है, ब्लॉग में इस टाइप का कंटेंट नहीं होता, राइट। तो अगर आप चाहो तो इसको वापस आप एलिमेंटर में एडिट करके आप इसको कर सकते हो, राइट। बट इस तरीके से हम लोग जो है टेबल ऑफ कंटेंट्स को जो है लगाते हैं अपने ब्लॉग पोस्ट के ऊपर और इसी टाइप से हम लोग जो है अपने कंटेंट को लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा अभी हम लोगों ने फीचर्ड इमेज जो है उसको नहीं यूज़ किया है, तो अगर आप चाहो तो फीचर्ड इमेज को भी आप यूज़ कर सकते हो। जैसे इसी वाली इमेज को अगर हम लोग यूज़ करना चाहें तो हम इस इमेज को भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इस इमेज को भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं या चाहे हम दूसरी इमेज तो वो भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार मैं वापस आपको जो है फीचर्ड इमेज जो है वो ले लेता हूँ यहाँ से, Digital Marketing. मैं यहाँ से कोई भी एक जनरल सी इमेज ले रहा हूँ Digital Marketing की, ओके। एजेंसी नेम्स यहाँ से मैं रिमूव कर दूंगा, it is now digital marketing. और वापस आ जाएंगे हम लोग इमेजेस के ऊपर, राइट।
तो मैं इस इमेज को ले लेता हूँ, ये हमें यहाँ से मिल गई है, ठीक है। इस इमेज को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इस इमेज को मैं कर देता हूँ यहाँ से सेव, ठीक है। इस इमेज को हम लोग कर लेंगे save, okay, save image as, और इसको हम लोग कर लेंगे डेस्कटॉप के ऊपर और Digital Marketing डेस्कटॉप के ऊपर हम लोग कर देंगे इसको सेव, ठीक है। तो ये हमारी इमेज यहाँ पर सेव हो गई है। अब हम लोग वापस आते हैं अपने पोस्ट के ऊपर, ठीक है, हेयर इट इज़. तो यहाँ पर मैं ऑल पोस्ट के ऊपर क्लिक करूँगा, ठीक है, ऑल पोस्ट के ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखो ये वाली हमारी जो पोस्ट है ये हम लोगों ने क्रिएट करी थी। तो इस पोस्ट को हम लोग एक बार के लिए ओपन कर लेते हैं और इसके जो आ, हमें चीज़ें करनी है जैसे फीचर्ड इमेज लगानी है और परमा लिंक भी हमें यूज़ करना है, ठीक है, तो उसको भी हमें करना पड़ेगा, right. So back to WordPress editor एक बार मैं करता हूँ, यहाँ से वर्डप्रेस एडिटर में ही यूज़ करके हम लोग यहाँ से फीचर्ड इमेजेस जो है उनको चेंज कर सकते हैं बड़ी आसानी से, ठीक है। तो एक बार के लिए हम लोग क्या करते हैं गाइज, एक बार के लिए हम लोग यहाँ पर जो है व्यू पोस्ट कर देते हैं। तो देखो इस तरीके से हमें पोस्ट दिख रही है, what is the scope of digital marketing in India, career opportunities in 2020। तो जो आपने यहाँ पर टाइटल सेट किया था वही टाइटल आपको यहाँ पर दिखता है यूआरएल में, ठीक है, और वही चीज़ यहाँ पर भी आपको दिखेगी। अगर ऊपर देखोगे आप यहाँ पर, ठीक है, जैसे ही मैं टैब के ऊपर जा रहा हूँ तो वही चीज़ आपको वहाँ पर भी दिखती है, ठीक है। तो ये ये हम लोगों ने जो पोस्ट लिखी हुई है, लेट्स से इसमें हमें अगर कुछ चेंजेस करने हैं तो किस तरीके से हम लोग कर सकते हैं यहाँ पर चेंजेस, ठीक है। मैं सेटिंग्स, तो गाइज यहाँ पर मुझे सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है ताकि ये राइट हैंड साइड वाली चीज़ें आ जाए और मुझे जाना है फीचर्ड इमेज में और सेट फीचर्ड इमेज हम लोगों को करना है। और लेट्स सी हमने एक नई जो इमेज है उसको डाउनलोड किया है, तो हम लोग यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लेंगे। हमें पहुँचना है सीधे डेस्कटॉप पे और यहाँ पर डीएम नाम से हम लोगों ने क्रिएट करी थी, राइट। तो डीएम मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको लोड हो जाने देते हैं। ये डिपेंड करता है कि साइज़ क्या इमेज की, जितना बड़ा साइज़ होगा उतना टाइम लगेगा। और उसके बाद हम लोग कर देंगे सेट फीचर्ड इमेज और उसके बाद हमें अपडेट करना नहीं भूलना है, तभी हमारा जो ये ब्लॉग वो लाइव होगा। तो ये मैंने अपडेट कर दिया इसको, ठीक है। अब मैं करता हूँ व्यू पोस्ट, ओके। तो अब देखते हैं हमारी पोस्ट किस तरीके से दिखती है और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव हमारी पोस्ट दिखेगी, क्योंकि फीचर्ड इमेज एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पर देखो अब हमारी फीचर्ड इमेज आ गई और टेबल ऑफ कंटेंट भी आ गया। बाकी कंटेंट आप किस तरीके से लिखना चाहते हैं, बीच में आप किस तरीके से यहाँ पर इमेजेस वगैरह मेंशन करना चाहते हैं, इमेजेस लगाना चाहते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, राइट। तो ये आ गया। अगर हम लोग ब्लॉग के ऊपर जाएँ तो लेट्स सी किस तरीके से आप हमें ये दिखाई देगा। तो मैं वापस आ जाता हूँ ब्लॉग के ऊपर। अब वो सारी चीज़ें हमें दिखाई देंगी जो हमने पहले से पोस्ट बना रखी हैं। तो एक पोस्ट ये हो गई हमारी, दूसरी पोस्ट ये हो गई, तीसरी पोस्ट ये हो गई। तो ये सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। और यहाँ पर आप बड़ी आसानी से देख सकते हो जो मैंने फॉर्मेटिंग यूज़ की है कि कीवर्ड हमें कहाँ पर रखना है, ठीक है। और यहाँ पर फीचर्ड इमेज हमें लगानी है, उसके बाद हमें टेबल ऑफ कंटेंट लगानी है, फिर अपना कंटेंट लिखना है और कंटेंट को मैंने किस तरीके से डिवाइड किया है पैराग्राफ में, हेडिंग्स में, सब हेडिंग्स में, H one, H two, H three में, इन सारी चीज़ों को भी आपको देखना है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा कंटेंट नहीं लिखा बेसिकली, ये क्योंकि पर्पज़ आपको इसके स्ट्रक्चर समझाने का था, ये नहीं था कि इसके अंदर हम क्या पॉइंट्स लिख रहे हैं। तो आपको इसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें जो है उनको मेंशन करना है। तो गाइज आई बिलीव अभी आपको समझ में आ गया होगा।
कि हम पोस्ट किस तरीके से करते हैं और ऑन पेज SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से जो पोस्ट है हमारी उनमें क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। कीवर्ड्स अगर आप देखो तो स्टार्टिंग में हम लोगों ने कीवर्ड्स यूज़ किए हैं। जैसे अगर हमारा कीवर्ड है स्कोप ऑफ Digital Marketing और मैं इसको सर्च करूं स्कोप ऑफ Digital Marketing को, राइट, कंट्रोल एफ करना है अपने को और यहाँ पर हम टाइप करते हैं स्कोप ऑफ Digital Marketing. तो आप देखो यहाँ पर भी scope of Digital Marketing, scope of Digital Marketing, scope, scope, ये तो चलो टेबल ऑफ कंटेंट की वजह से आ रहा है, बट यहाँ पर भी देखो scope of Digital Marketing for freelancers, students, housewife. तो कई बार जो है हमने scope of Digital Marketing use किया है। तो अपने जो हमारा कंटेंट है उसमें हमें जो हमारा कीवर्ड्स है जिसके ऊपर हम रैंक करना चाहते हैं, जिसके ऊपर हम चाहते हैं हमारी पोस्ट शो हो, उस कीवर्ड को भी हमें प्रॉपरली यूज करना होता है अपने पूरे ब्लॉग के अंदर। वही काम हमने किया है, उसी काम को हम लोगों ने किया है, प्रॉपरली हमने यूज किया है। इस चीज़ को आप इग्नोर करो, यहाँ पर जो स्कोप ऑफ Digital Marketing है वो because of table of content आ रहा है, बट बाकी का जो आप देख रहे हो स्कोप ऑफ Digital Marketing जो हम लोगों ने यूज़ किया है वो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसी टाइप से इन्हीं हेडिंग्स के अंदर भी स्ट्रक्चरिंग प्रोवाइड करने के बाद ये जो हेडिंग्स दी हुई है इनके अंदर भी आपको प्रॉपर जो है कंटेंट को रखना है, लिखना है, जैसे मैंने लिख रखा है, राइट। तो गाइज इस तरीके से जो है आप अपना blog content बना सकते हैं और इस तरीके से आप रेगुलरली अपने ब्लॉग पोस्ट कर सकते हैं। तो ये हमारा एक पार्ट हुआ गाइज। अभी बहुत सारी चीज़ें हमारी लेफ्ट हैं, अभी भी हम लोगों ने जो योस्ट प्लगइन है हमारी उसको हमने नहीं इंस्टॉल किया, उसके ऊपर हमने नहीं काम किया है। अभी हम लोगों ने केवल और केवल क्या सेट किया है, अभी हम लोगों ने केवल और केवल अपना blog post लिखना सीखा है, किस तरीके से हम लिखेंगे। एक और चीज़ जो आपको ध्यान देनी है, मैंने कहीं भी बीच में अगर आप देखो तो इमेजेस मैंने नहीं यूज़ की है, बट आपको इमेजेस यूज़ करनी है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखो तो आपको प्रॉपर इमेजेस वगैरह यूज़ करनी है, ठीक है। तो गाइज इस तरीके से जो आप अपनी ब्लॉग पोस्ट है उसको लिख सकते हैं, उसको क्रिएट कर सकते हैं और इन सारी चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं। गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो से हम लोग जो टाइटल डिस्क्रिप्शन की हम लोग बात कर रहे थे, यानी योस्ट प्लगइन की बात कर रहे थे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसकी हम लोग बात करेंगे और देखेंगे किस तरीके से वो हमारी हेल्प कर सकती है। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.